चलिए यहां तक कोई दिक्कत है? एक और क्वेश्चन करते हैं। Go, G O, go is equal to thirty two और C S H E, S H E, C के लिए कोड दे रखा है फोर्टी नाइन और पूछा गया है सम, S O M E, सम का कोड क्या होगा? पंद्रह सात इक्कीस, जी का अपोजिट टी, टी बीस और बारह, सही। गो में टेन का डिफरेंस आ रहा है, सात और पंद्रह कितना हुआ, तेईस, बाईस हो गया, बाईस प्लस दस बत्तीस हो गया, ठीक है। सी एस एच ई उन्नीस प्लस सात कितना हो गया, छब्बीस, छब्बीस और पाँच, छब्बीस और पाँच हो गया इकतीस, इकतीस प्लस दस हो जाएगा इकतालीस, ये तो उनचास है, लॉजिक फेल हो गया भाई। अगर ऊपर वाले में दस जोड़ रहे हैं तो नीचे वाले में भी दस जोड़ जाए, लेकिन नीचे वाले में दस जोड़ रहे हैं तो वो आगे निकल रहा है, ठीक है, तो ये लॉजिक नहीं बनेगा। लॉजिक क्या बनना है इसमें, लॉजिक बनना है इसमें गो, जी का अपोजिट कितना होता है टी, और ओ का अपोजिट क्या होगा एल। टी के लिए क्या आ गई वैल्यू बीस और एल के लिए कितना आ गया बारह, दोनों को जोड़ दो कितना आएगा बत्तीस। अपोजिट का सम कर रखा है, एस का अपोजिट एच, एच का अपोजिट एस और ई का अपोजिट we. तो आठ प्लस उन्नीस प्लस वी, वी के लिए बाईस, बाईस और आठ तीस, तीस और उन्नीस उनचास।
ठीक है, तो एस का एच और ओ का एल, एम का एन और ई का वी, आठ प्लस बारह प्लस चौदह प्लस बाईस, बाईस और आठ तीस, तीस और तीस और चौदह है, तीस और चौदह चवालीस, चवालीस और दो छियालीस और दो छियालीस और दस छप्पन, फिफ्टी सिक्स हमारा आंसर होगा इसका। क्लियर है? तो लॉजिक कुछ भी दे सकता है, वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि अगर हमारा सीधा सीधा नहीं हो रहा तो क्या करेंगे हम, इसमें अपोजिट करके देख लेंगे। तो ये हमारे माइंड में क्लिक करना होना चाहिए। अगर सीधा सीधे प्लेस वैल्यू से आंसर नहीं आ रहा तो अपोजिट करके देख लो, ठीक है। और कभी कभार ऐसा होता है कि अपोजिट करने के बाद फिर डिवाइड करवा देता है किसी से, या मल्टीप्लाई कर देता है, डबल कर देता है, या तीन गुना कर देता है, या चार गुना कर देता है, या फिर डबल पाँच से डिवाइड कर देता है, या सात से डिवाइड कर देता है। डिपेंड करता है क्वेश्चन का क्या कहना है। अगला क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका डियर, सॉरी डियर नहीं डीर, डी डबल ई आर के लिए क्या दे रखा है उसने, वन टू टू वन फाइव और high H I ji H, high के लिए कोड दे रखा है फाइव सिक्स फोर फाइव और हील का पूछा है। बड़ा ही इजी क्वेश्चन है ये, सबसे इजी क्वेश्चन अब तक का ये है। ऑप्शन दे दूं इसके, ऑप्शन है टू थ्री टू एट पहला ऑप्शन, थ्री फोर फोर नाइन दूसरा ऑप्शन, तीसरा है फोर थ्री थ्री सेवन, चौथा है फाइव टू टू नाइन।
मिली मिलान करना है। अब देखो इसने यहाँ हमारे पास दो कोड दे रखे हैं, डीर के लिए कोड दे रखा है one double two one five और हाई के लिए कोड ले रखा है फाइव सिक्स फोर फाइव और हिल का पूछा है। तो एक बात बताओ, अगर मैं इनका सम करने लग जाऊं तो सम का तो मतलब ही नहीं है, और डी प्लेस वैल्यू नहीं है, डी का, डी की प्लेस वैल्यू चार है, यहाँ तो हमारे पास है ही नहीं चार ऊपर। अगर ई की प्लेस वैल्यू देखूं तो पांच आता है, ठीक है, दो पांच है, और आर की प्लेस वैल्यू अठारह होती है जो कि यहाँ पंद्रह लिखी है, तो प्लेस वैल्यू भी नहीं है। अपोजिट देखते हैं, आर का अपोजिट होगा आई, आई के लिए नौ होना चाहिए, नौ एक भी नहीं है, ठीक है। अगर वी की प्लेस वैल्यू देखें तो बाईस होना चाहिए, और डी का अपोजिट क्या होता है डब्लू, और डब्लू के लिए क्या चाहिए, तेईस वैल्यू चाहिए, तो तेईस भी नहीं है, तो अपोजिट भी नहीं बनना। तो हमारे पास अगर मैं देखूं तो हमें पूछा गया है हील, एच ई ई एल, और हील हमारे ऊपर वाले शब्द से बनना है, ऊपर वाले शब्द से बनना है। एच का कोड क्या दिख रहा है, देखो एच के लिए यहां भी एच है और यहां भी एच है, दोनों जगह एच है, दोनों के लिए क्या दे रखा है, पांच दे रखा है, ठीक है। और आई के लिए छह और जी के लिए ये, और ई के लिए क्या दे रखा है, डबल टू दे रखा है। तो इसका मतलब क्या हो गया, सिंपल है कि हमारे पास एच के लिए कोड क्या आएगा, पांच होगा, डबल टू किसके लिए आएगा, हील के लिए आएगा, और एल कोड दे ही नहीं रखा। अब इन चारों ऑप्शन में से, इन चारों ऑप्शन में से इन तीनों का कोड जिसमें भी बनना होगा वही हमारा आंसर होगा। अब इन तीनों का कोड केवल लास्ट वाले में बनना और किसी में नहीं बनना, ठीक है। और एन के एल के लिए क्या दे रखा है उसने, नाइन दे रखा है, ठीक है, उसने एल के लिए अलग से नाइन दे रखा है, ठीक है। और नाइन हमारा कहीं है ऊपर नहीं है, मिसमैच भी नहीं हो रहा, तो इसका आंसर क्या होगा, डी।
ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, ये ध्यान रखना है, बहुत इजी, लेकिन इसे करने में चकराते हैं बच्चे, क्योंकि उन्हें पूरा डेटा नहीं दे रखा, आधा अधूरा डेटा दे रखा है, एल की वैल्यू नहीं दे रखी थी। और इधर देखें तो यहाँ हमारे पास या चार शब्द हैं या पांच दे रखे हैं, आर का प-, प-, पंद्रह वैल्यू दे रखी है, जबकि होनी चाहिए क्या अट्ठारह, तो वो भी नहीं है। क्लियर है? एक और क्वेश्चन लिखेंगे। मैं क्वेश्चन की प्रैक्टिस इसलिए ज़्यादा करवा रहा हूं कि जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर लोगे उतना ही आपका कंसेप्ट, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, क्योंकि लॉजिक क्या-क्या बन सकते हैं वो लॉजिक पता लग जाए। एक बार मैं सारे वो लॉजिक करवाना चाह रहा हूं जो लॉजिक बन सकते हैं एग्जाम में, तो उन लॉजिकों पे अगर आपने काम कर लिया तो आपके लिए कोई, और हर लॉजिक से एक एक दो दो तीन तीन क्वेश्चन करा रहा हूं, ज्यादा नहीं करा रहा हूं कि बहुत सारे ज्यादा क्वेश्चन करा रहा हूं। जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूं हर लॉजिक पे दो क्वेश्चन या मैक्सिमम तीन क्वेश्चन, इससे ज्यादा नहीं मैं दे रहा हूं। उसका रीजन है कि इतना समय नहीं है कि मैं बहुत सारे एक ही लॉजिक पे बहुत सारे क्वेश्चन करा दूं, तो उतना समय नहीं है हमारे पास। ठीक है, ये अकेला ही चैप्टर आठ दिन में खत्म होता है कोडिंग रिकोडिंग का, जो कि मुझे आज ही खत्म करने की कोशिश कर रहा हूं कि मैं आज ही खत्म कर दूं। ठीक है, तो अब आठ दिन में और एक दिन में बहुत बड़ा अंतर है। और डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लास होती है, डेढ़ घंटे वन एंड हाफ आवर आपको एक दिन में देना होता है, और आठ दिन का आप लगा लो बारह घंटे, बारह घंटे चाहिए ही चाहिए। और यहाँ केवल मैं अभी दो घंटे हुए हैं, ढाई घंटा हो गया, ठीक है, ढाई भी नहीं, अभी दो घंटे हुए हैं, साढ़े दस से ही तो स्टार्ट की थी और अब साढ़े बारह बज रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं दो घंटे में लगभग मैं अभी तक आपको सात से आठ घंटे का काम करा चुका हूं। जो सात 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 से आठ घंटे में कराता है वो दो घंटे में करा दिया है। अब आप समझ सकते हैं कि मैं कितना फास्ट चल रहा हूं इस समय। ठीक है, अगर मैं वैसे पढ़ा रहा होता कहीं और बैचों में, ठीक है, तो वहां मेरा कंसेप्ट होता आर बेस पे अगर मुझे मिल रहा होता तो मैं आठ घंटे खींचता कम से कम इसमें, और आठ घंटे का अमाउंट मेरा अच्छा खासा बनता है। ठीक है, जो मुझे जो सर ने एक कह दिया है कि सर बस हमारे कुछ बच्चे हैं उनका करा दो, वो सर हमारे लिंक में है, मेरे जानने वाले हैं, इस वजह से मैं इनके साथ जुड़ गया हूँ। अदरवाइज ऐसा कुछ नहीं था कि आ, पहले से सर जानते थे मुझे। हमने दोनों ने कोटा में काम किया है, सर ने भी, सर भी जाया करते थे वहाँ पढ़ाने में, तो उसी से तभी से मेरा लिंक हुआ था। तो मैं यहाँ आया हुआ तो सर ने कहा कि सर एक बार आ जाओ, कुछ दिन में कुछ ज़्यादा सिलेबस आप करा दोगे, मैंने आपकी एबिलिटी देख रखी है। तो सर से आके मिला तो सर ने ये बता दिया कि सर ऐसे ऐसे। पेमेंट का कुछ ऐसा नहीं है, जो उनकी इच्छा होगी दे देंगे, नहीं होगी मत दो। बस ये मेरा एक मुझे अच्छा लग रहा है कि मैं UPSC csat के लिए यहाँ पढ़ा रहा हूँ। हालांकि मैं एसएससी और बैंक को पढ़ाता हूँ, मेन तो मेरा वो होता है वन डे एग्जाम के लिए, लेकिन csat में मैंने पहली बार बैच ले रहा हूँ। लेकिन मुझे इतना पता है कि csat में जितना मैं करा रहा हूँ उससे बाहर कहीं आएगा नहीं, क्योंकि मैंने सारे क्वेश्चन देख रखे हैं, क्योंकि मैंने पिछले दस साल का एनालाइज किया है, तो उसमें मैंने देखा है कि क्या क्वेश्चन बनने हैं, किस तरह से पूछे जा रहे हैं, वही चीज़ें मैं आपको करा रहा हूँ कि इस तरह का क्वेश्चन बनना है, इस तरह का क्वेश्चन मैंने आपको दे दिया, ठीक है। अब उस लॉजिक पे आपको कंसेप्ट करना है, क्योंकि मैं जितने भी लॉजिक बता रहा हूँ ना, वो वो लॉजिक है जो एग्जाम में पूछे गए पिछले दस साल में। वही मेरे, मैंने भी एक csat की बुक खरीद रखी है, तो उसमें देख के देख लेता हूँ क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग से अच्छा इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है, उसी तरीके क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आपको। ऐसा नहीं कि मैं आपको जैसे मैं पढ़ाता हूँ एसएससी में वो उस तरीके से नहीं पढ़ा रहा हूँ, उस तरीके से बिल्कुल मैं एक एक टाइप के चार चार पाँच पाँच आठ आठ क्वेश्चन करा के तब आगे बढ़ता हूँ। तब तक बच्चा ये नहीं कह देता हाँ सर या आ, समझ में आ गया तब आगे बढ़ो। लेकिन यहाँ तो मैं आपसे पूछ ही नहीं रहा हुआ कि समझ में आया नहीं आया, मैं आगे बढ़ जाता हूँ। रीज़न है कि समय नहीं है, ठीक है। तो एक तो मेरे पे भी समय नहीं है और आप पे भी समय नहीं है। आपकी काबिजी ये है कि इस महीने में कंप्लीट हो जाए तो ये है आपको पास पंद्रह सोलह दिन बच जाते हैं जिसमें हम प्रैक्टिस कर पाएंगे ज़्यादा। भाई पंद्रह दिन ही बचेंगे, पंद्रह में से एक दिन तो जहाँ भी सेंटर पड़ेगा वहाँ जाने के लिए चाहिए एक दो दिन, ठीक है, वो वही रह गए दस दिन। दस दिन मान के चलो कि बाद में दस दिन बचेंगे और दस दिन पे प्रैक्टिस करनी है आपको, ठीक है। और जब तक हमारा csat क्लियर नहीं होगा तो हमारा जीएस पढ़ने का बेकार है, क्योंकि जब हम सी csat के लिए क्वालिफाई नहीं हुए तो वो पेपर चेक ही नहीं होगा। वो चेक जब होगा जब हमारा csat क्लियर होगा, और उसके बिहाफ पे हम प्री क्वालिफाई कर पाएंगे। और प्री क्वालिफाई हो गया फिर मेंस के लिए मेहनत करनी है, दबा के मेहनत करनी है। फिर तो आपको अब, हालांकि आप अभी भी सोच रहे होंगे, पढ़ लिखते तो होंगे, दो चार चैप्टर तो लिखते ही होंगे, कोई टॉपिक ले लिया उस पर लिख ले, लिखने लग गए, कोई जैसे करंट में कोई टॉपिक आ रहा है उस टॉपिक को लेके आप लिखने बैठ गए कि भाई क्या चल रहा है। जैसे आजकल इलेक्शन चल रहे हैं तो इलेक्शन में आपने कोई भी ले लिया, इलेक्शन के नेगेटिव पॉइंट भी लिख रहे हैं और पॉजिटिव पॉइंट भी लिख रहे हैं, तो उससे क्या है हमारी मेंस की भी तैयारी होने लग जाती है स्टार्ट, ठीक है। तो उससे बेनिफिट मिलता है। आज आप गलत भी लिखोगे तो जैसे आप दस दस बार, पाँच पाँच बार, आठ आठ बार उसी टॉपिक को लिखोगे तो एक्यूरेट वो वर्ड्स कौन सा होना चाहिए जो हमें लिखना है, जो एग्जामिनर को फोकस कराना है, कैसे हम हाईलाइट करें कि एग्जाम एग्जामिनर की आंखें उसी वर्ड पे जाए जो वर्ड हम दिखाना चाह रहे हैं, जो लाइन हमने लिखी है उस पर ही जाए, फालतू चीज़ों पे ना जाए। भाई हमने कोई इमला भी लिख दी है तो उस इमले पे ना जाए, वो भाई कोई गलत चीज़ है, कोई गाना भी लिख दिया है उस गाने की तरफ उसकी नज़रें ना जाएं, केवल हमारे जो वर्ड हमने जो अच्छे अच्छे वर्ड यूज़ किए हैं उन वर्ड पे जाए जिससे वो नंबर हमें पूरे पूरे दे। यही तो होता है रिटर्न में, मतलब जो लिखने वाला सेशन होता है वो यही तो होता है। मैं तो यही जानता हूँ। और मैंने आपको बताऊँ, मैंने एस बी आई पी ओ दिया था, वहाँ आपका ऐसे राइटिंग आता है, कंप्यूटर टाइपिंग, मैंने भी ऐसे ही किया था। मैं बीच में गाने की लिख दिए थे, लेकिन जो मैं वर्ड्स जो उसने पूछा था वो मैंने शुरू के पाँच छः लाइन लिखने के बाद फिर बीच में गाना लिख दिया था, जिस पर मैंने कोई हाईलाइटर नहीं, कोई कुछ नहीं लिखा, और उसके बाद वो मैंने और एक्स्ट्रा चीज़ें लिख दी थी, ठीक है, और फिर लास्ट की लाइन अच्छी लिख दी थी। तो या तो एग्जामिनर पहली दो पहली दो चार लाइन देखता है या लास्ट में देखता है, बीच में बहुत कम देखता है। और वो हमारा बैंक का सेशन था तो वहाँ इतना ना हो शायद, लेकिन आप upsc के लिए जा रहे हैं तो वहाँ हो सकता है कंप्लीट भी चेक करा जाए। तो आप अपने आप को उस काम को करने के लिए आपके पास समय तो है ना, हमारे पास समय नहीं होता था भाई। हमारा प्री आज हुआ, प्री के बाद पंद्रह दिन बाद रिजल्ट आ जाएगा, उसके पंद्रह दिन बाद एग्जाम होता था, तो उतना समय ही नहीं मिलता था। और आज नोटिफिकेशन निकला है, आज वैकेंसी निकली है, आपके 45 दिन के अंदर एग्जाम हो जाता था प्री, और उसके एक महीने के अंदर रिजल्ट भी आ जाता था और मेंस का डेट भी आ गई, तो उतना समय नहीं होता था। प्री को ही क्वालिफाई करने के बाद फिर मेंस के लिए तैयारी करनी है, फिर एसे राइटिंग के लिए भी, तो उतना समय नहीं होता था, तो फिर उस तरीके से हो जाता है। तो कम भर्ती करके पास हो जाते थे, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। हालांकि मैं इंटरव्यू से बाहर हुआ हूं उसमें। बैंक का अच्छा होता है, एस बी आई पी ओ तो खैर अपने आप में अच्छा है। मैं एस बी आई पी ओ तीन बार एग्जाम दिया है, जनरल कैटेगरी से था, तीन ही अटेम्प्ट थे और तीनों ही अटेम्प्ट में क्वालिफाई हूँ मेंस में, इंटरव्यू से बाहर हूँ, मतलब फाइनल मेरिट से बाहर हूँ। 2014, 15 और 17, 16 का पेपर मेरा आ, देने नहीं जा पाया था। ये तीन पेपर दिए थे और तीनों ही क्वालिफाई हुए थे। फाइनल मेरिट से रह गया मैं, कभी पॉइंट फाइव से रह रहा हूँ, कोई भाई टू पॉइंट फाइव से रह रहा हूँ, इस टाइप से रहा, ठीक है। लेकिन मेहनत करोगे तब है ये चीज़ें।
और उसमें मेरी हेजिटेशन बहुत थी, मैं बोल नहीं पाता था किसी से। गांव से था, यूपी से था, वो भी आपका एटा जिले से, जहां पढ़ाई का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। और जब हम यहाँ आए, जब मैं मेरठ में पढ़ाई की थी, तो मेरठ में जब आए तो हमें बोलना ही नहीं आ रहा था, हम किस तरह से बात करें। धीरे धीरे चीज़ों को सीखा और जब हमारे खुद ऑनर ने ये ऑब्जर्व किया कि हाँ इस बच्चे की कमी यहाँ है, इस वजह से निकल जाता है, तो उसने मुझे खुद जॉब ऑफर कर दी कि बेटा आप आओ हमारे यहाँ पढ़ाओ। और मैं वहाँ पढ़ाने लगा। पढ़ाने के साथ साथ उन्होंने मुझे काउंसलिंग एरिया भी दे दिया, जिससे आप इंटरेक्ट करेंगे बच्चों से, गार्जियन से, बातें करोगे तो बातें करना भी आना चाहिए। तो वो सारी चीज़ें उससे मैं रिमूव हो पाई है एजिटेशन। लेकिन आज भी थोड़ा बहुत झिझक है, ऐसा नहीं है बहुत बिल्कुल फ्लुएंट हो जाती है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत झिझक, हेजिटेशन आ जाती है। और हेजिटेशन जब आती है जब बहुत सारे बच्चे बैठे होते हैं, जब करीब करीब 200 बच्चे बैठे हों क्लास में, तो फिर थोड़ा सा नर्वसनेस आ जाती है। लेकिन फिर जैसे ही फ्लो बनता है फिर कोई दिक्कत नहीं होती। जब पहले एंट्री करते हैं तब थोड़ा सा हेजिटेशन रहती है, झिझक रहती है कि इतने सारे बच्चे, तो वो चीज़ें हैं। वो मैंने जब ऑब्जर्व किया, जब मैं पढ़ाने लगा अदर कोचिंग में, गुप्ता क्लासेस छोड़ने के बाद मैं दूसरी कोचिंग में पढ़ा रहा, तब मैंने ऑब्जर्व किया, क्योंकि वहाँ मैंने उतने बच्चे देखे। तो गुप्ता क्लासेस में मैक्सिमम 40 से 50 बच्चों का बैच बनता था, इससे ज़्यादा नहीं, इससे बड़े बैच नहीं बनाए उन्होंने। जैसे मैंने केडी कैंपस ज्वाइन किया तो वहाँ बहुत बच्चे, मुखर्जी नगर नहीं, मैंने आपका यहाँ पे ज्वाइन किया था आ, मोदी नगर में, मेरठ से आगे मोदी नगर है, वहाँ वहाँ तो एक ही हॉल उन्होंने ले रखा है और एक ही हॉल में पाँच पाँच सौ बच्चे बैठा रखे हैं। वो पढ़ने वाले तो कम होते हैं और मस्ती वाले ज़्यादा होते हैं, तो मस्ती वाले मस्ती करते थे। जो आगे की रो होती है वो पढ़ने वाले होते थे, पीछे तो मस्ती करते रहते थे। उनसे हम कुछ कहते भी नहीं थे, भाई तुम क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे, समझ में आ रहा है तो अच्छी बात है, नहीं तो नहीं। वहाँ तो हमें आर बी एस पे पैसा मिलता था, तो हमें तो अपने आर कंप्लीट करने हैं और चलते बनना है। एक घंटे पढ़ाना है, डेढ़ घंटे पढ़ाना है, डेढ़ घंटे पढ़ाया और निकल गए बाहर। हाँ, जो अच्छे बच्चे हैं वो उन चीज़ों को पकड़ लेते थे, वो फिर हमें एक्स्ट्रा टाइम मांगते थे, तो उन्हें एक्स्ट्रा टाइम भी दिया करते थे। ऐसा नहीं है कि हम उनके साथ धोखा ही कर रहे हैं। क्लास में अपना जो पढ़ाना है वो पढ़ाना ही पढ़ाना है, साथ में एक्स्ट्रा टाइम भी दे देते थे बच्चों को जो पढ़ने वाले हैं। जो ना पढ़ने वाले उनका कुछ नहीं कर सकते, ना पढ़ने वाले तो वो मस्ती के लिए घूम रहे हैं, तो उनका तो आज सिलेक्शन हो रहा है ना दस साल बाद होना है, वो तो केवल अपने घर से पैसा लेके वेस्ट करने के लिए घूम रहे हैं। आए, मस्ती कर ली, उसके बाद फिर घर पहुंच गए, क्योंकि घर पे इतना पैसा है, या तो वो बहुत बड़े किसान के बच्चे हैं, कई बीघा खेत है तो कोई दिक्कत नहीं है, या फिर कोई बिजनेसमैन की औलाद है, या फिर सरकारी नौकरी अच्छी है उनकी फादर पेरेंट्स की, तो जिससे पैसा उन पे अथा है, कोई लिमिट नहीं है, तो वो उसे फिर ऐसे ही खर्च करते हैं फिजूल खर्चों में, फिजूल चीज़ों में, और दो चार साल ऐसे ही घूमते रहते हैं। फिर जब कहीं होश आता है कि यार इतने साल हो गए हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ, हमारे बराबर वाले का सिलेक्शन हो गया, तो अब कुछ पढ़ लें, अब हमें कुछ बनना है, फिर वो लगते हैं दोबारा। तब वो अच्छे घर के भी बच्चे पहले तो अपने टाइम वेस्ट ऐसे बिगाड़ देते हैं, फिर उसके बाद पढ़ाई में लगते हैं, तो समय तब भी निकल ही गया ना। वो अगर वो पहले अटेम्प्ट में या दूसरे अटेम्प्ट में ही मेहनत कर लेते तो शायद वो निकल गए होते। और अब कंपटीशन टफ होता जा रहा है दिन रोज। भाई एक बच्चा निकलता है और उसकी जगह पे दस बच्चे आ जाते हैं तैयार होके कि हम भी हैं तैयार, हमें भी एग्जाम देना है इसी एग्जाम को, और दस क्या अब तो सौ भी हो गए। ठीक है, तो कंपटीशन टफ होता जा रहा है, इस वजह से तो मेहनत तो थोड़ी करनी पड़ेगी, तो आप लोगों को भी करनी पड़ेगी। क्वेश्चन है आपके सामने ये, E is equal to five, E is equal to five, hotel is equal to बारह, होटल इज इक्वल टू बारह, और lamb L A M B, lamb का कोड क्या होगा? ऑप्शन है सात दस छब्बीस अट्ठाईस, सात दस छब्बीस अट्ठाईस। अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है क्वेश्चन। देखो जितना मैं करा रहा हूं उसका घर भी रिवीजन करते रहना, इससे बाहर कहीं क्वेश्चन नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी है। L A M B, B for boy.
कोई दिक्कत नहीं है। हैं? अच्छा अच्छा, कोई नहीं, मैं फिर ले आया। बस बस करिए करिए आप। आ गया। देखो E is equal to five. अब ये ब-, होटल का बारह कैसे हो गया? ये पूरे के बारह है, इस होटल की पूरी वैल्यू बारह है। अब ये बारह कहाँ से आया ये दिखाना है। तो देखो एक बात पर वो हमें ये पता है E is equal to पाँच, ई की प्लेस वैल्यू पाँच होती है, तो होटल का हम निकालेंगे। एच के लिए कितना आया? आठ, ओ के लिए पंद्रह, बीस प्लस पाँच प्लस बारह, सबको जोड़ लें। आठ और बारह कितने हो गए? बीस हो गए, बीस और बीस चालीस हो गए, चालीस और बीस साठ हो गए। और साठ को देखिए बारह करेंगे तो बारह पंजे साठ, पाँच से डिवाइड कर देंगे तो बारह आ जाएगा। लेकिन ये पाँच क्यों कर रहे हैं? पाँच हमारे पास अल्फाबेट कितने हैं यहाँ? पाँच हैं। यहाँ अल्फाबेट कितना था? एक था। पाँच divide by one is equal to five, साठ डिवाइड बाय पाँच, जितने अल्फाबेट हैं उससे डिवाइड कर दिया इसने, और कुछ नहीं करा। तो साठ को डिवाइड करेगा कितने से? पाँच से, तो पाँच बारह बाद आ जाएगा। तो एल को निकालना, एल के लिए बारह हो गया और ए के लिए वन, एम के लिए तेरह और तेरह दूनी छब्बीस और दो अट्ठाईस। अट्ठाईस को चार से डिवाइड करेंगे, चार सत्ते अट्ठाईस, सात आ जाएगा।
ठीक है, तो बस कुछ नहीं करना, नंबर ऑफ प्लेस को जितनी नंबर ऑफ, अ, डिजिट होंगी उनसे डिवाइड कर देना है बाकी सम को। क्लियर है? Cat, next question, cat, C A T, cat के लिए कोड दे रखा है 3120 और आपका पूछा गया है किससे? Naveen, N A V I N, Naveen का कोड क्या होगा? वन, वन फोर नाइन वन फोर, सही है। मतलब क्या कर रखा है इसने, प्लेस वैल्यू लिखी है, सी की वैल्यू 3, ए का 1 और 20 20 टी के लिए, ठीक है। बस सबकी प्लेस वैल्यू लिख रखी है, आंसर आ गया, ठीक है। एक क्वेश्चन और है, Raj, R A Z, R A J, Raj is equal to 29 और एजुकेशन पूछा है, E D U C A T I O N है, C A T I O N, education का कोड क्या होगा? पिचासी छियासी अट्ठासी बानवे, eighty five eighty six eighty eight ninety two, सबको ऐड कर रखा है, 10 और 1 11, 11 और 18 29, ठीक है। बस एजुकेशन को ऐड करना है, आंसर क्लियर है। तो आज मैंने जो डिस्कस किया है कोडिंग डिकोडिंग का, लगभग लगभग सेवेंटी परसेंट एटी परसेंट मैंने कवर कर दिया है आज के लिए। और अब जो नेक्स्ट होगा, मतलब वेडनेसडे क्लास होगी, वेडनेसडे हम जो स्टार्ट करेंगे कोडिंग डिकोडिंग में Chinese coding decoding, Chinese coding decoding, इससे क्वेश्चन बने थे, ठीक है। ये 2014-15 में बने थे आपके यहाँ, लेकिन पता कुछ नहीं है, एग्जामिनर आपके बाद दे दे। तो चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग हम कब स्टार्ट करेंगे? वेडनेसडे को, कल नहीं, ट्यूसडे में नहीं, ट्यूसडे ऑफ रहेगा, ठीक है। तो वेडनेसडे एक बजे से क्लास होगी, ठीक है। तो चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग चैप्टर है, सही है, मतलब कंसेप्ट है, ये एक अच्छे लेवल पे है, तो इसे कर लेंगे। तो इसमें करीब करीब 45 मिनट मान के लो, 45 से 1 मिनट, 1 घंटा, करीब 1 घंटे का ये टॉपिक रहेगा, जिसमें हम क्वेश्चन ज़्यादा करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे इस बेस पे। है इजी वे, कंसेप्ट ज़्यादा टफ नहीं है। और इसके बाद फिर हम कोई नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, बैंक इसके reasoning का ही, और उसमें हम करेंगे कोई भी जो आप कहोगे। कौन सा टॉपिक स्टार्ट करें? डायरेक्शन सेंस, दिशा निर्देश, या ब्लड रिलेशन, कौन सा करें? ब्लड रिलेशन, ब्लड रिलेशन करना है तो ब्लड रिलेशन कर सकते हैं, आप जो कहो वो, पढ़ना तो सारा ही है। देखो मैं, मेरे हिसाब से, क्योंकि चाइनीज कोडिंग रिकॉर्डिंग हमारा समय ले जाएगा, और उसके बाद हमारा डायरेक्शन थोड़ा छोटा टॉपिक है, तो डायरेक्शन कल कम वेडनेसडे में ही कंप्लीट हो जाएगा, और ब्लड रिलेशन थोड़ा सा अलग होगा। तो ब्लड रिलेशन में कम से कम हमें है तो छोटा ही टॉपिक, लेकिन वहाँ प्रैक्टिस ज़्यादा करनी है। उसमें हमारे पास तीन कंसेप्ट होंगे, एक तो सिंगल बेस पे, एक कोडेड फॉर्मेट पे, और एक आपका पॉइंटिंग अ फिगर। ये तीन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। तो इन टाइम, इन तीनों टाइप के क्वेश्चन पे हमें प्रैक्टिस ज़्यादा करनी होगी, मुझे क्वेश्चन बोलने पड़ेंगे, ठीक है। तो, तो कल हम कब, परसों का जो मतलब वेडनेसडे का रहेगा वो Chinese coding decoding plus direction होगा, डायरेक्शन, ठीक है। और मैथ में तो अभी स्टार्ट करेंगे, उसके बाद सोचेंगे क्या है स्टार्ट करना है, ठीक है। तो पहले आप क्वेश्चन लिखने की कह रहे थे, लिखिए वर्क, W O R K, work के लिए कोड है four dash twelve dash nine dash sixteen. Work के लिए कोड ये दे रखा है और पूछा गया है cobra, C O B R A, cobra का कोड क्या होगा। क्वेश्चन नंबर पहला है ये, है, खैर जो भी हो। दूसरा, दूसरा है addition, E D I T I O N. मैंने इसीलिए ये क्वेश्चन कराया नहीं था क्योंकि ये क्वेश्चन सीधा सीधा दिखाई दे रहा था। Three eight nine one nine five, nine one nine five, sorry three eight nine one nine six five, nine six five ये कोड है। और आपसे पूछा है किसके बारे में, tide, T I D E, tide का कोड क्या होगा। तीसरा question, request, R E Q U E S T, request is equal to S two R five, S two R five two T U, two T U, acid, A C I D, acid का कोड क्या होगा। और चौथा क्वेश्चन है beautiful, B E A T U I, B E A, भैया स्पेलिंग गलत होगी, B E A T U I, B beauty U T I है, B E A U T I F U L, beautiful, beautiful का कोड दे रखा है इसने X I E Y, X I E Y P M B Y H, P M B Y H. L E A F, leaf का कोड क्या होगा? ठीक है, चार बहुत हैं। रामलाल पांचवा, Ramlal F H F, F H F E H I का कोड क्या हो-, रामलाल का कोड ये है, तो श्यामलाल का कोड क्या है? सॉरी सॉरी, श्यामलाल नहीं है। How, how is Somula, S O M U L A, Somula, S O M U L A, Somula, Somula का कोड क्या होगा? ये पांच क्वेश्चन है जो आप कर लाएंगे, ठीक है। कोई दिक्कत इसमें, कोई डाउट है? चलिए अभी आज के लिए इतना ही है, अभी के लिए कोडिंग रिकॉर्डिंग के लिए, ठीक है, मतलब reasoning के लिए। अभी इससे आगे दस मिनट बाद फिर स्टार्ट करते हैं maths का सेशन, ठीक है। maths में हमें पढ़ना है क्या? अभी हमने कल जो पढ़ा था वो पढ़ा था बेटा हमने रिमाइंडर थ्योरम।